हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? चलिए आज हम पढ़ेंगे प्रतिशत का सवाल। तो चलिए हम प्रश्न पढ़ते हैं हमारा। तो क्या है प्रश्न कि तीन किलोग्राम का कितने प्रतिशत बारह ग्राम है? तो क्या करना है हमें कि बारह ग्राम है जो तीन किलोग्राम का कितने प्रतिशत है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ये किलोग्राम के अंदर दिया गया है और ये ग्राम के अंदर दिया है, तो इस किलोग्राम को हम क्या करेंगे, ग्राम में बदलेंगे। तो सबसे पहले देखिए एक किलोग्राम या एक केजी बराबर हमारा क्या होता है, एक हज़ार ग्राम। तो हम तीन किलोग्राम को भी ग्राम में बदलेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, तीन इंटू एक हज़ार बराबर तीन हज़ार ग्राम हो जाएगा हमारा आंसर। फिर हमें क्या करना है कि तीन हज़ार ग्राम का कितने प्रतिशत बारह ग्राम है, तो कितने की जगह हम लेंगे कि तीन हज़ार ग्राम का एक्स प्रतिशत, मतलब हमें प्रतिशत ज्ञात करना, तो हम मान लेंगे कि इसका एक्स प्रतिशत बराबर क्या है, बारह ग्राम है। अब क्या करेंगे, आपको पता ही है का का मतलब क्या होता है, गुणा, प्रतिशत का मतलब होता है एक बटे सौ। तो हम क्या करेंगे, तीन हजार गुणा एक्स गुणा प्रतिशत का मतलब होता है एक बटे सौ, बराबर में हमें आंसर दिया है बारह। अब क्या होगा, सौ के दो जीरो इस तीन हजार के दो जीरो से कट जाएंगे। अब क्या होगा, तीस इंटू एक्स इंटू एक बराबर बारह। अब ये तीस इधर क्या है, भाग में है, उधर जाएगा, सॉरी गुणे में है, उधर जाएगा तो किस में हो जाएगा, भाग में हो जाएगा। तो ये x को एक से गुणा करने पर x एकम x बराबर बारह भाग तीस। अब क्या करेंगे, दो से काटेंगे इन दोनों को, तो ये हो जाएगा हमारा दो का भाग बारह के अंदर छः बार और दो का भाग तीस के अंदर पंद्रह बार। अब देखो इसको हम और काट सकते हैं, तो तीन का भाग छः के अंदर दो बार और पंद्रह के अंदर पाँच बार, तो ये हमारा हो जाएगा दो बटे पाँच प्रतिशत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चार अनुपात पाँच बराबर प्रतिशत, मतलब चार अनुपात पाँच को प्रतिशत में बदलिए या चार अनुपात पाँच कितने प्रतिशत है। तो क्या करेंगे हम, अनुपात का मतलब होता है बट्टे, तो चार बट्टे पाँच और इसको क्या करना हमें प्रतिशत में बदलना है। तो प्रतिशत को बदलने के लिए क्या करते हैं, सौ से गुणा करते हैं। अब हम क्या करेंगे कि पाँच का भाग पाँच में एक बार और पाँच का भाग सौ में बीस पंजे सौ, बीस बार जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा चार गुणे बीस।
और चार गुणे बीस करेंगे तो कितना हो जाएगा, अस्सी प्रतिशत। तो ये आंसर हो जाएगा हमारा चार अनुपात पाँच बराबर अस्सी प्रतिशत। चलिए अब हमारा अगला प्रश्न है कि रुपये चार सौ बत्तीस का छः से ही दो बटे तीन प्रतिशत कितना होगा। तो क्या करना है, चार सौ बत्तीस का छः से ही दो बटे तीन प्रतिशत हमें ज्ञात करना है। तो हम क्या करेंगे, पहले इसको सरल भिन्न में बदलेंगे। तो ये चार सौ बत्तीस का, इसको देखिए सरल भिन्न में बदलने के लिए क्या करते हैं, बट्टे वाला ये संख्या समान ही रहती है, फिर इस बट्टे वाली संख्या को आगे वाली संख्या से गुणा किया जाता है, फिर ऊपर वाला जोड़ दिया जाता है। तो तीन इंटू छः करने पर हमारा हो जाएगा छः तीन अठारह, अठारह और दो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा बीस। तो ये बीस बट्टे तीन प्रतिशत हो जाएगा। तो हमें चार सौ बत्तीस का बीस बट्टे तीन प्रतिशत ज्ञात करना है। तो अब हम क्या करेंगे, चार सौ बत्तीस गुणे बीस बट्टे तीन गुणे में प्रतिशत के बदले में एक बट्टे सौ आएगा। देखिए जीरो से हमारा ये जीरो गया, दो का भाग दो में एक बार, दो का भाग दस में पाँच बार गया। अब देखिए तीन का भाग इसमें लगा देंगे हम, तो तीन का भाग तीन में एक बार जाएगा, तीन का भाग चार में हमारा एक बार जाएगा, या एक शेष रहेगा, या तेरह बनेगा, तेरह में चार तीन बारह, या एक शेष रहेगा बारह में भी चार तीन बारह, तो ये हमारा हो जाएगा एक सौ चौवालीस बट्टे में हमारा रहेगा शेष पाँच, क्योंकि एक को एक सौ चौवालीस से गुणा करने पर एक ही आएगा। अब एक सौ चौवालीस के अंदर पाँच का भाग लगाएंगे हम, तो चौदह के अंदर पाँच का भाग जाएगा, दो पंजे दस, दस घटाने पर पीछे रहेगा चार, चार और चार चौवालीस होगा, चौवालीस के अंदर आठ पंजे चालीस, फिर शेष रहेगा यहाँ से चार, दशमलव लगेगा, चार के पीछे जीरो लगाने पर चालीस के अंदर आठ बार, ये हो जाएगा हमारा अट्ठाईस दशमलव आठ प्रतिशत। तो दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को हमारे सब्सक्राइब ज़रूर करिए।